दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे fertilizer के बारे में बताऊँगी जिसका इस्तेमाल करने से आपके छोटे से छोटे गमले में भी लगे Hibiscus यानी गुल्हड़ के plant में ढेर सारे फूल और कलियाँ आएँगी। और इसके साथ पूरी केयर टिप्स भी आपके साथ शेयर करूँगी, जैसे फ्लावरिंग की संख्या बढ़ाने के लिए आपको इसमें कौन-कौन से ज़रूरी काम करने चाहिए, साथ ही इसमें लगने वाली बीमारियाँ कौन-कौन सी है, कौन-कौन से कीड़ों वगैरह का इसमें अटैक होता है, उसके लिए आपको क्या-क्या उपाय करने चाहिए, उसके बारे में भी डिटेल जानकारी दूंगी। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो होगी आपके लिए। तो दोस्तों, ये जो दोनों ही Hibiscus का plant आप देख रहे हो, ये दोनों ही मेरे जो प्लांट्स हैं वो मात्र आठ इंच के प्लास्टिक के गमले में लगे हुए हैं। इतने छोटे से गमले में लगे होने के बाद भी आप देखो इसमें कितनी सारी कलियां आ रही हैं। एक एक जगह पे आप देखो सात से आठ कलियां निकली हुई हैं। उस साइड आपने देखा, इधर भी आप देखो, काउंट करो, टोटल छः कली, एक सिंगल गुच्छे से छः कलियां निकली हुई हैं। और भी ढेरों कलियां इसमें आ रही हैं। जैसे फरवरी से तो इसका ग्रोइंग पीरियड अब स्टार्ट हुआ है, ठंड में इसकी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है। उसके बाद आप देखो पूरा plant जो है वो कलियों से भरने लगा है। इधर भी देखो ढेर सारी कलियां निकली हुई है। तो दोनों ही जो मेरा Hibiscus का plant है वो पूरा जो है कलियों से भर गया है। बहुत सारे इसमें फूल खिल रहे हैं, फूल खिल के झड़ रहे हैं और नई नई ढेरों कलियां जो है आ रही हैं। आप देखो इधर भी, तो कहीं भी ऐसा नहीं है, कोई भी ऐसा ब्रांच नहीं है जहाँ से चार से पाँच से लेके छः सात तक कली नहीं निकली हुई। और पत्तों में आप देखो शाइन भी बहुत अच्छी है, plant ओवरऑल जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो दोस्तों, Hibiscus की यानी गुल्हड़ की आपको कई वैरायटीज़ जो है नर्सरी में मिल जाती है। जैसे कि आप, आपको इसमें देसी वैरायटीज़ भी मिल जाएगी, इसमें आपको हाइब्रिड की भी कई किस्में मिल जाती है, कलर्स भी इसमें आपको अलग-अलग मिल जाते हैं। तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जो है इसको कोई सा भी plant आप अपने garden में ग्रो कर सकते हैं। और Hibiscus को जो है cutting से भी इजीली बहुत जल-, आसानी से प्रोपेगेट किया जा सकता है। तो अगर आपके पास Hibiscus के plant नहीं है तो आप इसकी cutting भी कहीं से लाके इसको बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और अभी इसके cutting को लगाने का बहुत अच्छा समय है। तो अगर आपके पास पहले से Hibiscus के plant है या फिर नहीं है तो कहीं से भी आप ले आएँ या फिर अपने plant की ही cutting को कट करके आप जो है नया पौधा तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग यानी फूलों की संख्या बढ़ाने के लिए आपको इसमें कौन-कौन से ज़रूरी काम करने चाहिए और कौन-कौन से fertilizer यानी खाद का इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको Hibiscus के plant की जो है हर पंद्रह दिन में उसकी मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करनी चाहिए। और मिट्टी की गुड़ाई आप तभी करें जब मिट्टी की जो सतह है ऊपर की एक दो इंच की जो लेयर है वो हल्की सूखी हो, तभी आप उसकी गुड़ाई करें। गीली मिट्टी में आप जो है मिट्टी की गुड़ाई ना करें।
मिट्टी की गुड़ाई करने से plant जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे से और स्वस्थ तरीके से ग्रो होता है। और नेक्स्ट इसमें हम खाद देंगे इससे अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए। तो खाद को आपको डायरेक्टली ऐसे जो है ऊपर मिट्टी के नहीं देना है। अब पहले उसकी अच्छी से गुड़ाई कर लें और गुड़ाई करके जो ऊपर की सतह की मिट्टी है वो एक दो इंच की मिट्टी आप बाहर निकाल लें। उसके बाद इसमें खाद का इस्तेमाल करेंगे तो जो खाद है वो बहुत ही आसानी से नीचे तक जड़ों में पहुंचेगा और पौधा जो है उसको बहुत ही ईजीली और अच्छे से ले पाएगा। अब जिस सबसे पहली खाद का आपको इस्तेमाल करना है वो है गोबर की खाद। तो सड़ी हुई गोबर की खाद लेनी है आपको और उसको एक से दो मुट्ठी plant के चारों तरफ आपको डाल देना है। गोबर की खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की मात्रा अच्छी खासी होती है। इससे जो है आपका plant बहुत अच्छे से ग्रो होता है। और दोस्तों Hibiscus का जो plant है उसको एसिडिक मिट्टी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो उसके लिए आप यहाँ पे चाय पत्ती जो इस्तेमाल की हुई चाय पत्ती होती है उसका इस्तेमाल करें। चाय पत्ती जो है आपकी मिट्टी को हल्का एसिडिक बनाती है, साथ ही इसमें जो है बहुत सारे पोषक तत्व और सूक्ष्म पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा आपको नहीं देना है, एक से दो चम्मच चाय पत्ती आप चारों तरफ गमले में डाल दें। और नेक्स्ट चीज़ जिसका आपको इस्तेमाल करना है वो है सरसों की खली। सरसों की खली में बहुत ज़्यादा जो है माइक्रोन्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, जिससे आपके plant में फ्लावरिंग की संख्या बढ़ेगी। तो सरसों की खली को आप लिक्विड फॉर्म में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में इसका खाद बनाकर, या फिर आप इसको ऐसे पाउडर करके भी गमले में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा आपको सरसों की खली को यूज़ नहीं करना है, एक चम्मच जो है पर plant काफ़ी होगा। तो सरसों की खली में एनपीके भी होती है, लेकिन इसमें जो है सूक्ष्म पोषक तत्व बहुत ज़्यादा होते हैं। और इन सभी को आपको अच्छे से जो है मिक्स कर देना है। और खाद को अच्छे से मिक्स करने के बाद जो एक दो इंच की मिट्टी आपने बाहर निकाली थी उसको ऊपर से फिर से कवर कर देना है। और दोस्तों जो गुल्हड़ के फूल खिल के झड़ते हैं या फिर मुरझा जाते हैं उनको आप फेंके नहीं। खिल के झड़ने के बाद उनको आप क्या करें, जो फूल है उसको वहीं गमले की मिट्टी में दबा दिया करें। इससे जो है वो धीरे धीरे उसी में डिकम्पोज होके खाद का काम करेगा और जो फूल झड़ेगा वो आपका वेस्ट नहीं होगा, बल्कि खाद के तौर पे वो plant में यूज़ हो जाएगा। और आपको खाद देने के बाद इसमें अच्छे से पानी दे देना है।
और दोस्तों, इस खाद को आप हर पंद्रह दिन में एक बार रिपीट कर सकते हैं। और अगर आप organic के जगह पे केमिकल इस्तेमाल करते हैं या फिर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच डीएपी को मिला सकते हैं हर पंद्रह दिन में और आधा चम्मच आपको पोटास को मिलाना है। उससे जो है फ्लावरिंग की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और बात करें गुल्हड़ में लगने वाली बीमारियों की तो दोस्तों इसमें फंगस प्रॉब्लम तो ज़्यादा देखने को नहीं मिलती, लेकिन इसमें पेस्ट यानी कीड़ों का अटैक बहुत ज़्यादा होता है। स्पेशली जो आ, आ, काले चिपचिपे कीड़े होते हैं जो हरे कलर में भी होते हैं वो जिसको एफिड बोलते हैं एफिड का अटैक बहुत ज़्यादा होता है इसमें। और एक और जो कीड़ा है जो mealeybug जो सफ़ेद कलर का होता है वो भी चिपचिपा कीड़ा ही होता है उसका भी अटैक इसमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो उनसे बचने के लिए आप हर पंद्रह दिन में जो neemoil होता है उसको पाँच एमएल या दस एम एल एक लीटर पानी में मिलाकर उसमें एक से दो ड्रॉप लिक्विड सोप सॉल्यूशन मिला लें और उसका स्प्रे लेते रहें। आपके plant में कोई भी कीड़ों का अटैक नहीं होगा। और अटैक अगर हो भी जाता है तो उसमें भी आप इस लिक्विड जो सोप सॉल्यूशन है प्लस neemoil का इस्तेमाल करें, उससे जो है बहुत हद तक आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी दो से तीन इस्तेमाल में ही। तो दोस्तों ये थी Hibiscus यानी गुल्हड़ के plant की कंप्लीट केयर। इसमें आपको कौन कौन से खाद देनी चाहिए और इसकी केयर आपको कैसे करनी चाहिए उसकी पूरी जानकारी मैंने आपके साथ शेयर की। तो उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। चैनल भले ही नया है लेकिन एक्सपीरियंस पुराना है। रेगुलर वीडियोज़ आपसे मैं शेयर करूँगी इस पर जिस जिससे आपको जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो एक प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। At last thanks for watching.